हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। काफ़ी अच्छी वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर जो है D Ed, D L Ed, B Ed, B T C सभी आवेदन कर पाएंगे। यहाँ तक कि प्राइमरी में जो है बीएड वालों को मौका दिया जा रहा है। अगर आपका सब्जेक्ट कहीं पर भी नहीं है, पीजीटी में, टीजीटी में, तो आप प्राइमरी टीचर्स के लिए आवेदन कर सकते हैं। सभी विषयों में लगभग वैकेंसी है, रेगुलर पोस्ट रहने वाली है, कोई भी आवेदन शुल्क भी नहीं लग रहा है। कैसे आवेदन करना है वो आप लोगों को डिटेल में इस वीडियो में बताया जाएगा। कोस्ट गार्ड पब्लिक स्कूल से ये नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही हम सारी चीज़ें चेक करने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं, डिटेल में एडवर्टीजमेंट पढ़ेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट बात होगी वो आप लोगों को बताई जाएगी। 5 नवंबर 2024 का ये एडवर्टीजमेंट है। एक और विज्ञापन जो कि, अ, पुराना है वो भी आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा, आप उसे चेक ना करें। ये नया विज्ञापन जो कि 5 नवंबर 2024 का है, इसे आपको देखना है 2025-26 सेशन के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले जो है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में सब्जेक्ट देखें। यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने कहीं पर भी आज तक नहीं पढ़ाया है, बिल्कुल आवेदन कर पाएंगे। साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है, fresher from the respective field are also eligible to apply. PGT के लिए सब्जेक्ट हैं English, physics, mathematics, economics, accountancy, biology, business studies and history. Qualification कह रहे हैं कि पोस्ट ग्रेजुएट हो आप सब्जेक्ट में 55% या इससे अधिक मार्क्स के साथ में, और बीएड होना चाहिए, ठीक है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। जिनके पास 3 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है, क्योंकि इन्होंने जो अनुभव है वो डिजायरेबल में रखा है, है तो ठीक, नहीं है तो भी कोई बात नहीं। 3 साल का अनुभव है तो उनको इंटरव्यू में फ़ायदा रहेगा। Trained graduate teacher social science में वैकेंसी है, हिंदी, संस्कृत, साइंस और मैथ्स में वैकेंसी है, म्यूज़िक एंड डांस की वैकेंसी है, योगा आर्ट की वैकेंसी है टीजीटी में। तो क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए। अगर आप सोशल साइंस के लिए आवेदन करेंगे तो ग्रेजुएट आप हों 55% मार्क्स के साथ में, 2 सब्जेक्ट आपने जो है पढ़े हों बैचलर, अ, बैचलर इन एजुकेशन। कौन-कौन से वो सब्जेक्ट? हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, जिसमें से हिस्ट्री या ज्योग्राफी एक ये सब्जेक्ट तो होना ही चाहिए, चाहे हिस्ट्री हो चाहे ज्योग्राफी हो, ठीक है। ऐसे ही हिंदी, संस्कृत, साइंस और मैथ्स के लिए ग्रेजुएट हों, बीएड हों, 55% या इससे अधिक मार्क्स, ctet या टेट की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर।
ना ही अनुभव की ज़रूरत है। Trained graduate teacher music and dance के लिए भी जो आवेदन कर सकते हैं, ग्रेजुएट आप हों म्यूज़िक एंड डांस में और कम से कम एक साल का अनुभव होना चाहिए। फ्रेशर बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं इसमें भी। पचपन प्रतिशत मार्क्स आपके होने चाहिए ग्रेजुएशन में और आपकी म्यूज़िक या डांस का जो भी आपने डिग्री डिप्लोमा लिया है। टीजीटी योगा एंड आर्ट की जो वैकेंसी है, इसमें भी ग्रेजुएशन के साथ में बीएड आपका होना चाहिए, ठीक है। सभी में 55 परसेंट मार्क्स तो आपके होने ही ज़रूरी है। प्राइमरी टीचर आप देखें, अगर आपका कहीं भी सब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि प्राइमरी के लिए आवेदन कर सकते हैं बीएड वाले भी। English, maths, Hindi and science ये तो सब्जेक्ट हैं, तो इसमें क्वालिफिकेशन कह रहे हैं पीआरटी के लिए ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए, टीचिंग एक्सपीरियंस है तो ठीक, नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको डिज़ायरेबल में इन्होंने रखा है। फ्रेशर बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि पीआरटी में जो है डीएड, डीएलएड या बीटीसी वाले आवेदन नहीं कर सकते, क्योंकि इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है कि पीआरटी में बीएड ही चाहिए। प्री प्राइमरी टीचर्स में हाई स्कूल के साथ में ईसीसी, ईडी, मॉन्टेसरी, ये डिप्लोमा डिग्री आपके होने चाहिए 55% मार्क्स के साथ में। काउंसलर एंड स्पेशल एजुकेटर के लिए bachelor of art in psychology, साथ में डिप्लोमा इन काउंसलिंग का। जिन कैंडिडेट ने एक्सपीरियंस लिया है दो साल का काउंसलिंग में, तो उनको प्रेफरेंस देंगे। यहाँ सभी मैं जो है आप लोगों को बार-बार बता रही हूँ कि fresher from the respective field are eligible to apply, सभी में जो है फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, ये आप ध्यान में रखें। तो ये सभी जो है टीचिंग पोस्ट और टीचिंग सब्जेक्ट थे। अब नॉन टीचिंग स्टाफ रिक्वायर्ड, जिसमें UDC, upper division clerk, LDC, lower division clerk, इसमें क्या मांग रहे हैं क्वालिफिकेशन, तो ग्रेजुएट आप हों, short hand typing and hands on computer expertise with experience in MS office work, इसमें भी फ्रेशर बिल्कुल eligible हैं। एलडीसी में देखें टेंथ ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। अकाउंटेंट में भी जो है ग्रेजुएट आप कॉमर्स में हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कंप्यूटर की नॉलेज जो भी मांग रहे हैं इसमें फ्रेशर इसमें भी जो है eligible हैं। लाइब्रेरियन के लिए लाइब्रेरी साइंस में जो है ग्रेजुएशन के साथ में डिप्लोमा हो, एक साल का जो है इसमें अगर अनुभव है तो ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस देंगे। एमटीएस की वैकेंसी है तो इसमें केवल क्लास फिफ्थ स्टैंडर्ड, तीस साल इसमें एज है। एमटीएस के लिए इन्होंने एज बता दी, बाकी किसी में भी जो है इन्होंने एज नहीं बताई है कि एज जो है ये क्या रखेंगे।
तो वैसे पीजीटी के लिए 40 ईयर और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए 37 या 38 ईयर जो है रहती ही है। बाकी इन्होंने एज यहाँ पर मेंशन नहीं की है, स्पेशली इन्होंने एमटीएस के लिए एज बता दी है 30 ईयर। बाकी आगे भी देख लेंगे, हो सकता है आगे जो है इन्होंने एज मेंशन की हो। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है टीचिंग स्टाफ के लिए क्या रहेगा, तो टेस्ट रहेगा। ये रेगुलर बेस पर ही वैकेंसी है, यहाँ पर टीचर्स रेगुलर ही रखे जाते हैं। रिटन टेस्ट होगा तीन घंटे का, उसके बाद जो है क्लास डेमो होगा तीस मिनट का, आधे घंटे का, कोई भी एक टॉपिक आपके सब्जेक्ट का जो कि तीस मिनट का हो। फाइनल इंटरव्यू होगा। Fluency in English language both in written and verbal is must. ज़रूरी है कि आप जो है हिंदी भाषा बोलना लिखना जानते हों। सैलरी यहाँ पर इन्होंने मेंशन क्यों नहीं की है कि इन्होंने जो है फ्रेशर जो कैंडिडेट है उनको भी eligible किया है, जिनके पास एक्सपीरियंस रहेगा एक साल का, दो साल का, तीन साल का, तो उस आधार पर जो है ये सैलरी देंगे। ठीक है, तो काफ़ी जो है टफ सिलेक्शन रहने वाला है क्योंकि रिटन टेस्ट है, क्लास डेमो है, फाइनल इंटरव्यू है। Selection procedure for non teaching staff, तो इनके लिए दो घंटे का रिटन टेस्ट होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा यूडीसी और एलडीसी के लिए, जिसमें टाइपिंग टेस्ट तीस मिनट का, letter writing MS Word, making of sheet in MS Excel, PPT तैयार करनी है, एमएस पावर पॉइंट, टैली का आपको नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद जो है फाइनल इंटरव्यू रहने वाला है। अब कैसे अप्लाई करना है, how to apply. The interested candidate to download the application form. आपको एप्लीकेशन फॉर्म जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है C G P S Daman dot in, यहाँ पर जाना है आपको, यहीं पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा, अभी आपको बता दिया जाएगा और यहीं से जो है आप लोगों को विज्ञापन दोबारा से पढ़ सकते हैं। पाँच दिसंबर 2024 तक जो है आप लोग अप्लाई कर दें। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो जितने भी एजुकेशनल सर्टिफिकेट हैं टेंथ के बाद से लेकर अब तक के, आधार कार्ड अगर अनुभव है तो ये लगा देंगे कि किस स्कूल में जो आपने पढ़ाया है, किस पोस्ट पे पढ़ाया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अब चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से मिलेगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, गूगल पे सर्च कर सकते हैं या फिर इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक शेयर किया जाएगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं। तो आपको गूगल पे सर्च करना है W W W dot C G P S D A M A N dot I N. तो ये आपके सामने पेज होगा, इस गो पर जो है आप क्लिक कर लेंगे तो ये जो है स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पर आ गए हम। ये स्कूल जो है दमन में है।
यहाँ पर सर्कुलर आपको दिखेगा, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर पूरा आप देखेंगे, ये देखिए टीचर्स रिक्वायर्ड 2025-26, इस पर क्लिक करेंगे तो पूरा विज्ञापन आपको मिल जाएगा, जो कि मैंने आप लोगों को पूरा अभी बताया था। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म जो है यहाँ पर थर्ड नंबर पर आप देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर लेना है। ये एप्लीकेशन फॉर्म है। ठीक है, तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को बता दिया, एडवर्टीज़मेंट कहाँ से देखने को मिलेगा ये भी आपको बता दिया है, और यहाँ पर आप लोगों को सेंड कर देना है। ये ईमेल एड्रेस बता दिया इन्होंने, H R dot C G P S Daman at the rate Gmail dot com. ठीक है, इस पर भेज देना है। फीस भी आपकी यहाँ पर नहीं लग रही है। तो coast guard public school C B S E school है, एयरपोर्ट रोड, दलवाड़ा, नैनी, दमन, दमन में ये स्कूल है। ठीक है, 5 नवंबर 2024 को ये विज्ञापन जारी किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पर। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। जिस भी राज्य की वैकेंसी जारी होती है आप लोगों को बिल्कुल बताया जाएगा। यदि आप पहली बार चैनल से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। जितने भी वीडियोस बनेंगे आप लोगों को यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहेगा। Thank you.